हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का मैं स्वागत करता हूं इंडिया के number one study channel wifistudy पर, पार्ट ऑफ अनअकैडमी। जैसा कि आपको पता है, डेली 11 बजे आप लोगों के लिए एक शानदार क्लास आती है और वह क्लास और भी शानदार होने वाली है। number system आज हम पढ़ने वाले हैं और बहुत ही अच्छे तरह से, बहुत ही बहुत सारी चीजें जो आपने आज तक नहीं पढ़ी होंगी, ये मैं डेफिनेटली बता सकता हूं, क्योंकि मैं आपको वो सब चीजें बताने वाला हूं जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपके काम आने वाली चीजें हैं। तो चलिएगा, वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों तक, प्यारे भाइयों और बहनों तक, जिससे कि आप मेरे साथ इस session का लुत्फ उठा सकें। और वीडियो को शेयर करना आपका आपका काम है। चलिएगा शुरुआत करते हैं। मेरे साथ अनअकैडमी पर जुड़ने का आपके पास आज खास मौका है, क्योंकि आज अगर आप 24 महीने का आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन ले रहे हैं तो SSC कैटेगरी में आपको जुड़ना होगा और किसी अन्य कैटेगरी में भी आप जुड़ सकते हैं, लेकिन मेरा कोर्स आपको SSC कैटेगरी में मिलेगा। साहिल 10 लगाकर आपको डिस्काउंट मिलने वाला है, जो डिस्काउंट पहले 10% था, केवल आज लास्ट डे है, केवल लास्ट डे है, वह डिस्काउंट 22% चल रहा है अनअकैडमी के सभी सब्सक्रिप्शंस पर। Sahil 10 as a referral code लगाकर आप अनअकैडमी के सभी सब्सक्रिप्शन पर 22% डिस्काउंट मिल पाएगा आपको और मिल जाएगा। तो जितने भी विद्यार्थी हैं, जो भी आसपास आपके रहते हैं, कोई भी भाई बहन या किसी भी किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहा हो, CBSE 10th class, 9th class, 7th class, UPSC, IIT, किसी भी कैटेगरी की, तो अनअकैडमी पर आप 22% का अधिकतम डिस्काउंट लेकर जोड़ सकते हैं और पढ़ाई शुरू कर सकते हैं। इस साल आपको कोई भी एग्जाम मतलब कोई भी बाधा नहीं रोक सकती, एग्जाम आपको निकालना ही है। साहिल 10 आपको कोड लगाकर जुड़ना है। मेरा बैच चल रहा है, 2 बजे चलता है, बिगिनर टू एक्सपर्ट बैच। आज इसमें प्रॉफिट लॉस शुरू होगा, तो जिनको जुड़ना है वह जुड़कर मेरे साथ 2 बजे वाली क्लास में आनंद उठाएं। साथ के साथ सुबह मैं टॉपिक वाइज टेस्ट कराता हूं, पाइप और सिस्टम मेरा चल रहा है सुबह 9 बजे अनअकैडमी की फ्री लाइव क्लास में, स्पेशल क्लास में, तो वह भी आप देख लें रेगुलर बेसिस पे। लिंक कमेंट सेक्शन में और Telegram math by Sahil sir पर मिल जाती है। डेली 3 बजे एक मॉक टेस्ट लेता हूं, आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण ये मॉक टेस्ट होता है 3 पीएम पर दोपहर में, तो जरूर लिया करें इस session को। 9 बजे आपका टॉपिक वाइज, 11 बजे number system, 12:30 बजे प्रीवियस ईयर पेपर होगा, ठीक है, 2 बजे फाउंडेशन है, 3 बजे कैच the math है, 12:30 बजे ये होगा कि 25 में से 25 लाना है तो रेगुलर आना है, पेपर नंबर 18 अगले शिफ्ट का। तो भैया आज आपके पास लास्ट डे है, साहिल 10 कोड लगाकर अधिकतम डिस्काउंट प्राप्त करिए, 22% डिस्काउंट एक साथ पहली बार, ठीक है my dear. तो 2022 में आइए, चलिए स्टार्ट करते हैं चीजों को बिना किसी दिक्कत के। अब शुरुआत करना चाहता हूं बहुत सारी प्यारी प्यारी चीजों का, तो एक क्वेश्चन से आपकी शुरुआत करूंगा। एक क्वेश्चन आपके सामने मैं रखता हूं, मुझे बताइएगा, आ, 16 से लेकर 119 तक कितने प्राइम नंबर्स हैं? 16 से लेकर 119 तक कितने प्राइम नंबर्स हैं? How many prime numbers between 16 to 119, बताइए बताइए भाई। तो आप ये कहेंगे सर इसमें कौन सी बड़ी बात है, कोई दो राय नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। अगर हम ये कहते हैं सर 1 से 100 तक, 1 से 100 तक हमारे पास कितने होते हैं? 25 प्राइम नंबर होते हैं। ये आप सभी लोगों को पता है ना? बिल्कुल पता है। तो 16 से पहले पहले वाले कितने हैं? एक तो 2 है, एक 3 है और एक 5 है, एक 7 है, एक 11 है और एक 13 है। 1 2 3 4 5 6, 6 इसमें से आप घटा दो, यानी कि कितने बचे? 19। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि 16 से 100 तक, 16 से लेकर 100 तक तो मेरे पास कितने निकल कर आ गए? 19 प्राइम नंबर निकल कर आ गए। चलिए अब 100 के बाद की अगर मैं बात करना चाहूं तो कौन-कौन से होते हैं वो आपको पता होना चाहिए। एक होता है आपका 101, एक होता है आपका 103, एक होता है आपका 107, एक होता है आपका 109, ये एक, एक होता है आपका 113। ये सारे के सारे आपके प्राइम नंबर हैं। 1 2 3 4 5, तो कुल मिलाकर आपके 116 तक 24 प्राइम नंबर्स हो जाएंगे, 24 अभाज्य संख्याएं हो जाएंगी। आप लोगों में किसी ना किसी बच्चे को तो लग ही रहा होगा कि सर कोई फॉर्मूला हो तो बता दो या कोई ट्रिक हो तो बता दो। तो आप लोगों के लिए यह मैं स्पष्ट कर देना चाहता हूं, ऐसा कुछ भी नहीं होता है, ये इसी तरह से करना पड़ेगा। क्लियर है? क्वेश्चन प्राइम नंबर पर पेपर में जरूर पूछे जाते हैं, इतना ज्यादा नहीं पूछा जाएगा, इतना तक ही रहे, रहेगा पेपर में। सर क्यों आगे क्यों नहीं पूछ सकता? उनको टाइम देखना पड़ता है बच्चे का, और आगे पूछता है तो आप मत करिए, क्योंकि आप कभी भी कोई फॉर्मूले के माध्यम से नहीं निकाल सकते हो। किसी भी नंबर की प्राइम नंबर को जांच करना भी एक बहुत बड़ा प्रोसेस है। आ रही है बात समझ में? एक बच्चा कह रहा है सर 109 नहीं होता, 109 प्राइम नंबर ही होता है। ये सारी की सारी संख्याएं मैंने आपको लिखा दी हैं। 109 आपका प्राइम नंबर ही होता है। 111 आपका प्राइम नंबर नहीं होता, क्योंकि 111 क्या होता है? 37 का मल्टीपल होता है, सैंतीस इंटू तीन, तो 111 आपका प्राइम नंबर नहीं होता, not a prime number.
अभाज्य संख्या नहीं है। ठीक है सर, याद कैसे होगा प्राइम नंबर? अनिल याद नहीं करना है, मैंने आपको लास्ट क्लास में इंटरवल्स लिखाए थे कि एक से लेके पच्चीस तक नौ होती हैं, अब वो पता होनी चाहिए कौन कौन सी होती हैं, सौ तक तो पता ही होगा, और पच्चीस से लेके पचास तक छह होती है, पचास से लेकर सौ तक दस होती है, तो पच्चीस तो ये हो गई एक से लेके सौ तक। तो एलिमिनेट कर करके जैसे मैंने अभी ये निकाला है वो निकाल लेना, बस यही है। ठीक है, अब चलते हैं आगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन किस तरह से बन पा-, बनता है आपको मैं समझाता हूं। क्वेश्चन ऐसे बनते हैं कि आ, सबसे छोटी प्राइम नंबर क्या है, स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर। एक एक करके क्वेश्चन का जवाब देते जाना, मैं लिखता जाऊंगा, ठीक है। Smallest even prime number, even को सम बोलते हैं, तो कोशिश करना कि आप समझ जाएं, इतनी कोई टफ इंग्लिश नहीं है। Smallest odd prime number, unit digit largest prime number, two digit smallest prime number, two digit largest prime number, three digit smallest prime number, three digit largest prime number, four digit smallest prime number. चलिए एक एक करके सभी सवालों के जवाब आपको मिलते रहेंगे और आगे कितना भी चले जाओ, लेकिन मैं वही कैपिंग दे रहा हूं जो आपके पेपर में आ सकती है।
है ना। आइए तो स्टार्ट करते हैं। सबसे छोटी प्राइम नंबर क्या होगा? जवाब देते जाइए। सर दो सबसे छोटी प्राइम नंबर है। सर दो प्राइम नंबर होती है तो कई बच्चों को शक होता है, फिर अभी पूछेंगे सर एक क्यों नहीं? अरे भाई ना तो एक प्राइम नंबर है ना ही कॉम्पोजिट नंबर है। क्यों? क्योंकि वो डेफिनेशन में नहीं आती। प्राइम नंबर वो नंबर्स होती है जिनके केवल दो फैक्टर हो, और केवल दो फैक्टर एक के नहीं है, एक का तो केवल एक ही फैक्टर है। तो ना तो वो प्राइम नंबर है ना ही कॉम्पोजिट नंबर है, एक को तो अलग कैटेगरी में रख दिया गया है। Well done. दो आपका सबसे छोटा प्राइम नंबर है। सम अभाज्य संख्या सबसे छोटी वो भी दो ही है, और सबसे बड़ी अभाज्य संख्या सम, सबसे बड़ी सम अभाज्य संख्या वो भी दो ही है, क्योंकि सम संख्या तो केवल एक ही है जो कि प्राइम है। चलिए smallest odd number, smallest odd prime number तीन है, सबसे छोटा विषम अभाज्य संख्या। यूनिट डिजिट की सबसे बड़ी अभाज्य संख्या सात। ये अच्छा क्वेश्चन है, ये पेपर में पूछा जा सकता है। यूनिट डिजिट की सबसे बड़ी अभाज्य संख्या सात, क्योंकि सात के बाद सीधा ग्यारह आता है, और ग्यारह क्या है? दो डिजिट की सबसे छोटी, और दो डिजिट की सबसे बड़ी सत्तानवे, नाइनटी सेवन। तो ninety seven is the largest two digit prime number. Three digit smallest एक सौ एक अभी बताया था ना, क्योंकि शुरुआती सौ के बाद एक सौ एक हो रही है, तो एक सौ एक भी प्राइम है, एक सौ तीन भी प्राइम है, एक सौ सात भी प्राइम है, एक सौ नौ भी प्राइम है, एक सौ तेरह भी प्राइम है, लेकिन एक सौ ग्यारह नहीं है। एक सौ ग्यारह क्या होता है? सैंतीस का मल्टीपल होता है, सैंतीस इंटू तीन, ठीक है। Three digit largest nine ninety seven, three digit largest क्या है? नाइन नाइनटी सेवन है। क्लियर? चलिए सबके आंसर आ रहे हैं। चलिए तो देखते हैं अगला क्या होगा। Four digit smallest prime number one double zero nine. इसका मतलब सर ये वन डबल जीरो वन नहीं होगा क्या? ओहो, अब चीज शुरू होती है आपकी बढ़िया। वन डबल जीरो थ्री नहीं होगा क्या? वन डबल जीरो फाइव तो हो ही नहीं सकता खैर। वन डबल जीरो सेवन, ये सारे के सारे क्या होते हैं? फैक्टर होते हैं किसी ना किसी के।
इसके भी टुकड़े हैं, इसके भी टुकड़े हैं, ये, ये सब प्राइम नंबर नहीं है। सबसे छोटा चार डिजिट का प्राइम नंबर जो है वह क्या है, एक हजार नौ है। हाँ, आपके दिमाग में यह आ रहा होगा, अरे सर आप तो रटा रहे हो और कोई चारा नहीं है तुम्हारे पास, कभी आप कैलकुलेट नहीं कर पाओगे, राइट? समझ रहे हो मेरी बात? फैक्ट पता है, फैक्चुअल क्वेश्चन होते हैं ये, आता है तो एक सेकंड, नहीं आता है तो पच लो। गॉट इट? ओके, बिल्कुल बहुत ही क्लासिक तरीके से। हाँ भाई, cbt 2 की बुक अभी ले लीजिएगा, पंद्रह तारीख को रिजल्ट आ जाएगा, फिर बाईस चौदह फरवरी से पेपर शुरू हो जाएंगे आपके। हाँ, अमेज़न पे मिल जाएगी वो, उसमें सब कुछ है, है ना। अभी कृपया करके इस पे ध्यान दीजिए आप, मैं जो बता रहा हूं। एक हजार एक, एक हजार तीन, एक हजार पांच, एक हजार सात, ये सारे के सारे आपके प्राइम नंबर नहीं हैं। चलिए, एक हजार एक किसका मल्टीपल है, कोई बता सकता है आप में से? वन थाउजेंड वन अगर प्राइम नंबर नहीं है तो किसका ये गुणज होगा, पता है किसी को किसका ये गुणज होगा? और क्या इसका कोई काम है क्या यहां पर? सब काम है भाई, अभी बता देता हूं दो मिनट के अंदर अंदर। चलिए सर, सात, सर तेरह, तेरह सत्ते इक्यानवे, और सात से भी है, तेरह से भी है, और किससे जाएगा? या सात से ही काट लो। सात से अगर आप डिवाइड कर रहे हो तो सात एकम सात, बचे तीन, सात चौके अट्ठाईस और सात तिया इक्कीस। तो ये लो, इसके फैक्टर निकल कर आ गए सात, तेरह और ग्यारह। नोट कर लो भाई, क्यों? क्योंकि बहुत काम आता है, स्टार लगा लेना इस पर। सर बहुत काम क्यों आता है, आ जाओ। इसके अंदर एक हजार एक में तीन अंकों की, लिखते जाओ हिंदी में, थ्री डिजिट, कोई भी नंबर हो, थ्री डिजिट नंबर से मल्टीप्लाई करने पर तीन अंकों की संख्या थ्री डिजिट नंबर इस तरह से हो जाती है। किस तरह से? एग्जाम्पल, एक हजार एक में मैंने कोई भी तीन अंकों की संख्या मान लीजिए ए बी सी का गुणा कर दिया तो ये क्या बन जाएगा, ये एक छह अंकों की संख्या A B C A B C बन जाएगी। नोट इट डाउन, कृपया करके नोट्स बना लें। वह क्या बन जाएगी, A B C A B C बन जाएगी। हर्षित मौर्य गोरखपुर, बहुत बढ़िया भाई, बहुत अच्छा कर रहे हो हर्षित। हाँ, पहले हम एक हजार एक पर बात कर लेते हैं, इसलिए बोल रहा हूं। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर आप कोई भी संख्या अगर आप ले रहे हो, एक हजार एक गुणा एक सौ तेईस कर दिया, तो आप जब कैलकुलेटर से भी गुणा करके देखोगे तो ये वो आना ही है वो तो यार एक सौ तेईस एक सौ तेईस हो जाएगी। तो सर क्वेश्चन क्या ऐसा आएगा क्या कि किसी संख्या को आप एक हजार एक से गुणा कर दो? नहीं। क्वेश्चन कैसा आता है पेपर में, एक थ्री डिजिट नंबर को, या ऐसे थ्री डिजिट मत लिखो, एक नंबर को सात, ग्यारह और तेरह से गुणा करने पर ठीक है, करने पर ये बन जाती है। तो बताइए x plus y plus z क्या होगा, बताओ। हाँ, एक बच्चा कह रहा है सर एक दो तीन चार, एक दो तीन चार वीडियो में पूछा था। कोई बात नहीं यश, मैं अभी इसकी बात कर रहा हूं, इस पर ध्यान दीजिए प्लीज। तो जब मैंने ऐसा लिखा है तो आपको x और y और z का मान निकालना है। आप कैसे निकालेंगे? आप ये जानते होंगे, मैं ऐसी आशा करता हूं कि आप ये जानते होंगे कि भाई ये जो संख्या है seven x six y five z, ये तीन तीन अंकों की बराबर संख्या है। तो जो मिसिंग पार्ट है वो कैसे निकलेगा? x तो हो जाएगा पांच, y हो जाएगा सात और z हो जाएगा छह। तो x तो हो जाएगा पांच, y हो जाएगा सात और z हो जाएगा छह। ये भी बहुत जरूरी है ध्यान रखना कि आप x y z को ढंग से निकाल पाए, तुक्के में नहीं। तो यहां पर पांच और सात बारह और अट्ठारह आंसर आ गया। क्यों? क्योंकि कल को ये प्रश्न ये भी पूछ सकता है भाई एक्स वाई जेड ही तो निकलवाना है, एक्स वाई जेड की जगह ए बी सी भी हो सकता है, पी क्यू आर भी हो सकता है, तो वो आपका कंसर्न नहीं है। कंसर्न क्या है कि कॉन्सेप्ट आपको पता होना चाहिए। और कई बार पेपर में प्रश्न आता है ऐसा बोल देगा a plus b upon sorry x plus y upon z निकालो, तो आंसर क्या होगा? तो x plus Y बारह बटे छह, तो दो आंसर आ जाएगा। तो मेन क्वेश्चन की जो सेंटर ऑफ अट्रैक्शन है वो ये वाला पार्ट है कि वह सात ग्यारह और तेरह का मल्टीपल है। सात ग्यारह तेरह को दिमाग में देखते ही एक हजार एक आ जाएगा आपके, और एक हजार एक के जो भी गुणज होंगे वो सारा काम कर देंगे अपना। ठीक है भाई, समझ में आ रही है भाई, चीजें क्लियर हो रही हैं? एक क्वेश्चन और करेंगे। सात ग्यारह और तेरह के गुणज मल्टीपल के साथ नंबर है, तो x इंटू वाई बराबर x plus y plus x y represent किया जा रहा है। ठीक है, तो आप निकालिए x into y into z क्या होगा। क्वेश्चन कितना प्यारा है, आप सोच भी नहीं सकते हो। पांच तो हो गया आपका x, आपका जेड हो जाएगा सिक्स और वाई हो जाएगा आपका two. Okay, first of all you have to calculate x by y, क्योंकि आपको ये तीनों मतलब तीनों का क्रॉस दे रखा है, अब उसको रिप्रेजेंटेशन क्या है, केवल ये रिप्रेजेंट किया हुआ है। तो x, छोटा x मान लेता हूं, x into y is equals to x plus y, यानी कि छह और पांच, छह और, पांच और दो सात और पांच दूनी दस, तो ये निकल कर आया सत्रह। ओके, अब क्या होगा, इसको आप सेवनटीन लिखोगे और बाय जेड करोगे, राइट, वेरी गुड। तो जेड की वैल्यू कितनी है, सिक्स है, तो सत्रह और छह तेईस और सत्रह छह की एक सौ दो, तो एक सौ दो और तेईस, अरे वाह यार क्या गजब आंसर आया है, एक सौ पच्चीस। तो वन ट्वेंटी फाइव जिसका राइट आंसर होगा वही जीत गया, वही खिलाड़ी है मेरे लिए। मजा आया नहीं आया बताइए आप। तो एक्चुअल में number system आप पढ़ रहे हो आप, है ना, और हमेशा कुछ अच्छा और नया updated. Sir x plus y use किया कि, किया कैसे, करना ही यही है। ओके, मजा आ रहा है भाई, यस या नो, लाइक खींच के करते रहा करो। मेरे को ये नंबर्स अच्छे नहीं लगते, पूरे में से पूरे होने चाहिए जितने भी बच्चे अभी देख रहे हैं, और आनंद नहीं आए तो फिर मेरे से कहना आप, अच्छा लेवल का मतलब मजा आ जाएगा। यहां तक कोई दिक्कत? बोले सर कोई दिक्कत नहीं है। तो ये एक हज़ार एक के कॉन्सेप्ट था। अच्छा सर और भी कुछ होता है, होता है क्या? हाँ, जैसे कि मान लो एक सौ एक है, अब एक सौ एक को अगर आप ए बी से गुणा करते हो तो वो क्या बनाएगा, ए बी ए बी। जैसे कि एग्जाम्पल, एग्जाम्पल मैं आपके सामने रखना चाहता हूं, जैसे कि मान लो सत्ताईस को आपने एक सौ एक से गुणा किया तो वह क्या बनेगा, सत्ताईस सत्ताईस बनेगा, ठीक है my dear. और एक हज़ार एक को जब आप गुणा करते हो तो आपको तीन अंकों की संख्या लेनी है ए बी सी। तो अभी मैंने लिखा दिया, तो इनके सबके नोट्स आप बना लीजिए जिससे कि आपको तकलीफ नहीं आएगी और आपके सामने एक छोटा सा डेटा रहेगा हर किसी चीज को समझने के लिए, ठीक है। ओके, अब मान लीजिए आपके दिमाग में ये डाउट नहीं आना चाहिए कि अगर मान लो एक हज़ार एक को किसी दो अंकों की संख्या से मल्टीप्लाई कर दें, एक हज़ार एक को किसी दो अंकों की संख्या से भी मल्टीप्लाई किया जा सकता है, तो क्या बनेगा sir? Common sense, A B बीच में जीरो ए बी। अरे वाह, तो सर इस पे भी क्वेश्चन बनेगा क्या? हाँ लो, एग्जामिनर मैं ही हूं, ये समझ लेना बस आप। सेवेंटी थ्री को सात ग्यारह तेरह से मल्टीप्लाई करने पर एक्स वाई जेड या ऐसा लिख सकते हैं, किसी संख्या को 73 को भी क्यों बोले, किसी संख्या को बोल देते हैं, हाँ कुछ तो निकालेंगे, मेहनत तो करेंगे। किसी को, किसी नंबर को इससे गुणा करने पर, किसी टू डिजिट नंबर को इससे गुणा करने पर ऐसा आ रहा है कुछ, ठीक है। तो अब वो पांच अंकों की संख्या रह जाती है। अब आपको मुझे बताना है x plus z upon y कितना होगा, बताओ। तो सिंपल सा रिप्रेजेंटेशन है दोस्त कि मुझे पता है कि 1001 से कोई टू डिजिट का नंबर का मल्टीप्लाई कर रहे हो तो A B zero A B format बनेगा, राइट। क्या बनेगा? A B zero A B format बनेगा सर। तो इसका मतलब क्या है कि आपको पता है जेड तो आपका जीरो ही रहेगा बीच में, ए कितना हो, एक्स कितना होगा, एक्स आपका दो होगा और वाई आपको पता है चार है। तो एक्स आपका दो हो गया, वाई आपका चार हो गया, आपको वैल्यू पुट करनी है, एक बटे दो आंसर आ जाएगा। तो जिनका भी आंसर वन बाई टू है वो जीत गए, और सही भी है, गलत कहाँ है, चीजें तो ऐसी बनेंगी, ठीक है। ओके आइए, यहां तक कोई दिक्कत तो नहीं आ रही है मेरे दोस्तों को, किसी को कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? तो इस तरह से आप कोई भी संख्या का निकाल सकते हो। जैसे कि अगर मान लो मैंने बीच में ती, ती, चार जीरो लगा दिया और मैंने कोई दो अंकों की संख्या से मल्टीप्लाई कर दिया तो दो जीरो बीच में आ जाती हैं, है ना? तो कोई बड़ा बात नहीं है, लॉजिक इस तरह से चलता जाता है। अब आगे चलते हैं, एक हजार तीन, एक हजार तीन का कौन मल्टीपल बता रहा था? एक हजार तीन का मल्टीपल क्या होगा? क्योंकि ये एक प्राइम नंबर तो नहीं है, तो किसी ना किसी की मल्टीपल तो ये होनी है। तो एक हजार तीन जो है, क्या ये सत्रह से डिवाइड है? यस, सत्रह इंटू फिफ्टी नाइन। एक हजार सात यह किससे डिविजिबल होगी बताओ? एक हजार सात यह उन्नीस से डिविजिबल होगी, तो उन्नीस इंटू तिरपन, तो इसलिए ये क्या है, प्राइम नंबर्स नहीं है। एक हजार नौ आपकी क्या बन जाती है, चार अंकों की सबसे छोटी प्राइम नंबर बन जाती है।
क्लियर है? चलिए, ओके, वेल डन। अगर कल को आपके सामने ऐसा दे दिया जाए कि भाई 999 का मल्टीपल क्या होगा, या कोई संख्या 666 की क्या गुणज होगा, कोई संख्या 333 का क्या गुणज होगा, तो ये याद रखना कि ऐसी जो संख्याएं होती हैं वो 37 से डिविजिबल होती हैं। सर ऐसा क्यों? क्योंकि 37 का ही मल्टीपल के तौर पर चल रहा है, क्योंकि 37 इंटू थ्री जो होता है वो 111 बनाता है। ये क्यों लिखा रहा हूं? ये वो इंफॉर्मेशन है जो आप लोगों को आनी चाहिए, आप लोगों को पता होनी चाहिए, नहीं पता होती तो प्रॉब्लम आ जाती है। हाँ, अभिनंदन कह रहा है सर कैलकुलेशन कैसे तेज करें? प्रैक्टिस से भाई, 3 बजे कैच द math डेली लगाओ आप। यहां तक कोई दिक्कत तो नहीं है। आगे चलते हैं, अगला कॉन्सेप्ट समझते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। प्राइम नंबर के आगे बढ़ते हुए अब हम बात करते हैं कॉम्पोजिट नंबर की। बात हम पहले भी कर चुके हैं। कॉम्पोजिट नंबर आपकी भाज्य संख्याएं होती हैं, ठीक है ना, और कॉम्पोजिट नंबर को भाज्य संख्याएं बोलते हैं। तो आपको एक चीज मैं बता देता हूं, कॉम्पोजिट नंबर क्या होंगी? जो प्राइम नहीं है। क्या ये सही बात है या कुछ और भी आएगा? अगर मैं कॉम्पोजिट नंबर की बात करूं, 1005 की बोल रहा है कमलेश, कमलेश 1005 तो 5 से ही हो रहा है भाई, तो उसकी टेंशन क्यों ले रहे हो? हाँ, तो कॉम्पोजिट नंबर की मैंने जो डेफिनेशन लिखी है कि जो प्राइम नंबर नहीं है वो कॉम्पोजिट हो जाएंगे क्या, तो ये अधूरा है। जो प्राइम नंबर नहीं है वो वाले और एक, यह भी नहीं है, ठीक है, जो प्राइम नंबर नहीं है और एक, एक भी कॉम्पोजिट नहीं होता, क्योंकि एक जो होता है ये भी कॉम्पोजिट नहीं होता है। ओके, एक जो होता है ये भी आपका क्या होता है, कॉम्पोजिट नहीं होता है। हाँ नहीं, वास्तव में यही होता है। जैसे कुछ लोगों को number system की असली चीज ही नहीं पता कि number system में क्वेश्चन कहां से आते हैं, और जब आते हैं ना तो यार ये पढ़ के क्यों नहीं आया मैं, मैंने तो केवल यूनिट डिजिट पढ़ा था, मैंने तो केवल डिविजिबिलिटी पढ़ी थी, उससे भी कई अलग चीजें हैं। अब जो आप पढ़ रहे हो ना, ये एक्चुअल number system है और ये पूरा होगा।
यूनिट डिजिट, डिविजिबिलिटी एक छोटा टॉपिक है, बहुत छोटा, लेकिन जो असली चीज है वो ये है जहां आपका कैट लेवल तक का सेंस डेवलप कर दूंगा मैं, ठीक है। अभी सब कुछ होगा। सर 102 कैसे प्लीज? 102 कहां है भाई? 102 कहीं नहीं है, 102 तो वैसे भी सत्रह से डिविजिबल है ना, तो टेंशन मत लो प्लीज, है ना। हम्म ओके, तो कंपोजिट हो गया। एग्जाम्पल मैं अगर आपके सामने रखता हूं, अब मैं आपसे बोलता हूं कि 18 जो है एक कंपोजिट नंबर है, तो 18 के कितने फैक्टर कंपोजिट हैं? क्वेश्चन का जवाब देना चाहते हो तो देके दिखाओ। एक शानदार एग्जाम्पल, 18 के कितने फैक्टर कंपोजिट हैं? आप बिलीव भी नहीं कर सकते कि इतने खूबसूरत एग्जाम्पल्स आपके बनेंगे। हाँ देखिए दोस्तों कि जब आप 18 की बात करते हो तो एक, दो, तीन भी इसका एक फैक्टर है, चार भी इसका एक फैक्टर, चार नहीं है, इसका छह भी एक फैक्टर है, इसका नौ भी एक फैक्टर है, इसका 18 भी एक फैक्टर है। तो टोटल फैक्टर तो आपके ये हो गए, सही बात है ना भाई। 18 के ऐसे जो सब तरह के फैक्टर हो रहे हैं वो मैंने सारे लिख दिए। मैंने आपसे पूछा है कि कितने फैक्टर कॉम्पोजिट हैं, यानी कि कितने फैक्टर जो हैं वो है जो भाज्य हैं। ओके, तो आपको क्या हटाना है? प्राइम फैक्टर हटा देने हैं। तो आप देखो दो को हटा दोगे, आप तीन को हटा दोगे, बाकी आप एक को भी हटाओगे। क्यों? क्योंकि एक ना तो कॉम्पोजिट होता है और ना ही प्राइम होता है। तो आपके तीन आंसर आ जाएंगे कि कितने फैक्टर ऐसे हैं जो कि आपके क्या हैं, कॉम्पोजिट हैं। वो तीन ऐसे फैक्टर हैं जो कॉम्पोजिट हैं। बात समझ में आई? लॉजिकल क्वेश्चन है, पेपर में आता है, पूछा जाता है। क्वेश्चन और क्या कर सकता है? क्वेश्चन क्वेश्चन वाला कुछ भी कर सकता है। आपसे यह भी पूछ सकता है कि अच्छा ये बताओ कि 18 के कॉम्पोजिट फैक्टर्स का सम कितना है। तो पहले आपको कॉम्पोजिट फैक्टर निकालने पड़ेंगे 6, 9, 18, और उनका सम भी निकालना पड़ेगा, तो आंसर आ जाएगा। तो ऐसे क्वेश्चन बनते हैं पेपर में। जैसे कि 24 मैंने लिखा, क्वेश्चन दे रहा हूं ये, 24 के प्राइम फैक्टर and composite factor का सम बता दीजिए। हाँ, 24 के प्राइम फैक्टर और कॉम्पोजिट फैक्टर का सम। बोले सर ये क्या तरीका है, व्हाट इज दिस? चलो सम ना बताओ तो प्राइम फैक्टर और कॉम्पोजिट फैक्टर कितने ये भी ब-, न-, संख्या ही बता दो प्लीज। हाँ, तो 24 के पहले सबसे पहले प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे। हालांकि ये सब चीजें मैं फैक्टर में दोबारा से बताऊंगा, लेकिन यहां मैं क्यों बता रहा हूं, क्योंकि मैं अभी आपको प्राइम और कॉम्पोजिट पढ़ा रहा हूं इसलिए, ठीक है। 24 आपके सामने, इसका प्राइम फैक्टराइजेशन क्या होता है, आठ या 24। एनी प्रॉब्लम है? बिल्कुल नहीं होनी चाहिए दोस्तों। यहां तक किसी को कोई प्रॉब्लम है क्या? There is there is lot of combination, 2 की पावर 0, 2 की पावर 1, 2 की पावर 2 एंड 2 की पावर 3, राइट? समझ में आ रहा है ना? क्योंकि आपको 0 से स्टार्ट करके 3 तक जाना है और 3 की पावर 0 और 3 की पावर 1। सर ये क्यों लिख रहे हो? क्योंकि मुझे सम निकालना है ना, सम फैक्टर्स का सम निकालना है। मैं कुछ भी नहीं करूंगा, मैं सबसे पहले सभी का सम निकाल दूंगा। सभी फैक्टर का सम कितना आ रहा है, 2 की पावर 0 1, 2 की पावर 1 2, 2 की पावर 2 4 और 2 की पावर 3 8 आ रहा है। तो 8 और 4 12 और 3 15। तो यहां से जो आ रहा है वो 15 आ रहा है। यहां से कितना आ रहा है, 2 की पावर 3 की पावर 0 हो गया 1 और 3 की पावर 1 हो गया 3, तो ये हो रहा है सर 4। तो 15 चौके 60। आंसर ये है क्या? नहीं, माइनस वन करना पड़ेगा। सर ये क्यों किया इतनी रामायण आपने? इसलिए कि मेरे दोस्तों कि जब मैं 24 के टोटल देखो, ये तो मेरा जो आया ना 15 चौकी 60, ये तो सम आ गया, लेकिन ये एक क्यों घटाया? एक ना तो कॉम्पोजिट होता है और ना ही प्राइम होता है। तो जब ए ना तो कॉम्पोजिट होता है और ना ही प्राइम होता है तो एक का तो योग भी नहीं होगा, इसलिए हटा दिया। तो कभी भी क्वेश्चन पूछे कि आपके प्राइम फैक्टर और कॉम्पोजिट फैक्टर का सम निकालो, तो आप ये मत सोच लेना कि सारे ही आ गए, सारे नहीं आए। प्राइम और कॉम्पोजिट के अलावा एक और है, एक कौन है वो? खुद एक, एक वो है जो प्राइम और कॉम्पोजिट नहीं होता। घटाने का याद रखना, ठीक है। इसलिए मैंने ये एग्जांपल आपको दिया है, है ना। चलिए मजा आ गया भाई, तो ये मैंने इसलिए समझा दिया। अगली हेडिंग डाल लीजिए आप लोग, ट्विन प्राइम नंबर। अभी मजा आ जाएगा यार, अभी बस आनंद लेके पढ़ते जाओ। ट्विन प्राइम नंबर, लिखते जाओ, पढ़ते जाओ। ट्विन प्राइम नंबर यानी कि ऐसी पेयर होते हैं ए और बी, आपका ये ट्विन प्राइम पेयर तब होगा जब, ऐसे लिख सकते हैं, जुड़वा अभाज्य संख्या, ट्विन प्राइम पेयर को जब जुड़वा अभाज्य संख्या पेयर ए और बी मस्ट बी प्राइम, दोनों ही अभाज्य होनी चाहिए। पहली बात तो दोनों क्या होनी चाहिए? अभाज्य, दोनों अभाज्य होनी चाहिए। कंडीशन लिखा रहा हूं, चलिए, है ना। हम्म। और गैप जो होना चाहिए ए और बी के बीच में वो दो का होना चाहिए। ट्विन है ना, तो दो का गैप होना चाहिए। वही जो संख्याएं होंगी वो ट्विन प्राइम पेयर कहलाएंगी आपकी। एग्जाम्पल लिखवा दो, बतेरे एग्जाम्पल हैं, तीन पांच, पांच सात, ग्यारह तेरह, सत्रह उन्नीस, बहुत सारे हैं जहां दोनों प्राइम नंबर भी होंगी और साथ के साथ में इनके गैप जो होगा बीच का वो दो होगा। सब में देख लो आप, इकतालीस तैंतालीस और फिफ्टी नाइन सिक्सटी वन और क्या कहते हैं सेवेंटी वन सेवेंटी थ्री। तो ये सारी की सारी हैं जो दो दो का गैप रखती हैं और इन्हीं में से ही आपके एग्जाम्पल पूछे जाते हैं पेपर में, ठीक है। हाँ, इन्हीं में से आपके एग्जाम्पल पूछे जाते हैं और इसी को ही कहते हैं ट्विन प्राइम नंबर। तो ट्विन प्राइम नंबर के लिए क्वेश्चन बहुत तगड़ा बनता है। कैसे? एक संख्या ए और बी में ए और बी ट्विन प्राइम पेयर हैं, यदि ए सत्रह है, या ऐसा भी बोला जा सकता है यदि ए दस से बड़ी व बीस से छोटी प्राइम नंबर है तो ए प्लस बी का मान क्या होगा बताओ। अरे भाई तुम वो चीज पढ़ रहे हो जो तुम्हें पता ही नहीं है कि कभी ये भी प्रश्न बनेंगे क्या। और भाई साहब ये पेपर में प्रश्न आने वाले हैं इस बार, मैं बता रहा हूं, समझ रहे हो? हाँ, तो आपके जवाब क्या हो सकते हैं सर? हमारे पास दो जवाब हैं, 10 से बड़ी होगी और 20 से छोटी प्राइम नंबर होगी, तो ए प्लस बी क्या क्या हो सकता है? तो आप ये कहेंगे सर ए और बी अगर आपका ट्विन प्राइम नंबर है तो आप एक तो 11 और 13 ले सकते हो, यस, और एक आप 17 और 19 ले सकते हो। मैंने कहा डेफिनेटली मैं दोनों ले सकता हूं। तो ए प्लस बी का जो वैल्यू होगा आपका 24 भी हो सकता है या फिर 36 भी हो सकता है। तो सर देने का क्या मतलब है इस क्वेश्चन को आपके? आप एक चीज नोटिस कर रहे हो क्या, क्वेश्चन कैसे बनेगा? यहां यह पूछेगा कि ए प्लस बी जो है वो हमेशा किसका गुणज है? 12 का। तो क्वेश्चन के अंदर क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाएगा एग्जामिनर के द्वारा, और मैं आपकी वो सोच क्लियर कर रहा हूं जो आपके लिए ही जरूरी है। चलिए क्लियर है? चलिए तो उम्मीद करता हूं मजा आ गया होगा, दोनों ही उत्तर आपको मिल गए होंगे अच्छे तरह से। आगे चलता हूं, अगला कॉन्सेप्ट आपसे डिस्कस करता हूं उसी बिहाफ पर कि ऐसा ही क्वेश्चन एक एग्जाम में आया जो कि हालांकि इससे रिलेटेड नहीं था, ऐसे था, इंटीजर पेयर ए बी, एक आपका पूर्णांकीय युग्म है ए बी की संख्या का, कि नंबर्स का सम मल्टीप्लिकेशन के बराबर है। मल्टीप्लिकेशन समझते हो ना, गुणा वह है। ऑप्शन दे रहा हूं ए बी सी डी, चार ऑप्शन मेरे पास थे, 3, इनफाइनाइट, 2 और 1। क्या आंसर होगा बताओ सर? 13 15 नहीं होगा क्या? मिताली राजोरा, मिताली सही जा रही हो तुम, और वो इमोजी विमोजी तो आता है तुम्हें, तो इमोजी इमोजी खेलो, है ना।
तो सर क्या हो रहा है इसका आंसर? इसका आंसर होगा भाई दो। क्यों? क्योंकि यार आपको पता होना चाहिए कि जो आपका दो है, मतलब लैंग्वेज ऐसी होती है कि बच्चा कड़ा चूक हो जाता है। तो दो ऐसा है कि जिनका योग करने पर भी चार आएगा और जिनका मल्टीप्लाई करने पर भी चार आएगा। तो आपका केवल एक ही इंटीजर ऐसा है जो योग करने पर भी चार देता है और मल्टीप्लाई करने पर भी। है मजेदार चीज है, बताओ यार, अपने साथ ही रहता है लेकिन हमें पता नहीं है इसके बारे में। चलिए आया मजा, चलो मजा, मजा आ रहा है नहीं आ रहा ये बताओ कमेंट करके। मैं कमेंट देख रहा हूं तुम लोगों के, आपको मस्त लग रहा है नहीं लग रहा चीज? तो यही होता है भाई, एक फील आना बहुत जरूरी है। अब आते हैं अगला, को प्राइम नंबर या को प्राइम पेयर भी बोल सकते हैं, सह अभाज्य संख्याएं। इसका क्या मतलब बताता हूं। सह अभाज्य संख्याएं, हाँ, और भैया सब लोग टाइम पर आया करो, ग्यारह बजे मतलब ग्यारह बजे, एक मिनट नीचे नहीं होना चाहिए, एक मिनट ऊपर नहीं होना चाहिए, टाइम पर आओ, सब कुछ मजा आ जाएगा आप लोगों को। रेगुलर आओ, लेकिन अगर कुछ करना चाहते हो तो, क्योंकि number system इतना खूबसूरत चैप्टर है कि मजा आ जाएगा, सच बता रहा हूं, अच्छे से पढ़ना चाहते हो तो कोई अबड़ तबड़ नहीं चाहिए मेरे को। को प्राइम पेयर क्या होता है? ओहो, को प्राइम पेयर होता है two natural number have HCF one. क्या ये डेफिनेशन दे सकता हूं क्या मैं इसकी? हाँ या ना बोलो कि दो प्राकृतिक संख्याएं जो एचसीएफ एक रखती हो, क्या ये डेफिनेशन दे सकता हूं क्या? अरे मैं बता रहा हूं ना कि आपके पास हर चीज का एक जवाब होना चाहिए, और वो जवाब ये कह रहा हूं मैं, मैंने वो हटाई दिया कॉन्सेप्ट कि प्राइम यहां लग रहा, यहां आपको प्राइम दिखता तो है लेकिन आप उसकी डेफिनेशन में उसको इन्वॉल्व ना करें। रीजन, रीजन क्योंकि वो जो को प्राइम पेयर होगा या को प्राइम नंबर होगा वो दो नेचुरल नंबर का पेयर होगा जिनका एचसीएफ एक हो।
ठीक है, अब आप कोई भी ले लो, तो सर क्या वास्तव में सही बात है ये? हाँ लो भाई, नौ और पंद्रह, नहीं नौ और पंद्रह तो नौ और सोलह, क्या ये को प्राइम है? यस। तो पहला ही एग्जांपल मैंने ऐसा ले लिया जहाँ प्राइम नंबर दोनों ही है ही नहीं और चाहिए भी नहीं, क्योंकि को प्राइम पेयर क्या कह रहा है, है प्राइम लेकिन प्राइम जरूरी नहीं है, हो होगा तो चल जाएगा। तीन और पांच भी को प्राइम है, यस, एचसीएफ एक होना चाहिए, डेफिनेशन सेटिस्फाई होनी चाहिए, तब कोई डाउट नहीं आएगा कभी लाइफ में आपको। तो आपसे यह पूछा जा सकता है कि क्या ट्विन प्राइम पेयर को प्राइम होते हैं? बिल्कुल होते हैं, हमेशा होते हैं। क्या को प्राइम पेयर हमेशा ट्विन प्राइम होते हैं? बिल्कुल नहीं, हो सकते हैं, yes. Clear? Statement and conclusion वाला क्वेश्चन बनेगा यूपीएससी में इसी पर। क्या को प्राइम नंबर में नेचुरल नंबर का यूज होता है? यस, है ना, लिख लेना आप कोई भी, कोई भी को प्राइम, जैसे नौ और तेरह, ग्यारह और सात, सब को प्राइम है, सब को प्राइम है। और बहुत काम की चीज है ये एचसीएफ एलसीएम। सर दो और तीन भी ना? यस, दो और तीन भी, एक और तीन भी, दो और तीन को क्या, एक और तीन भी। क्लियर? हाँ, स्टेटमेंट, स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन वाला क्वेश्चन क्लियर है? उसमें पूछा जा सकता है कि क्या सारे के सारे, सारे के सारे ट्विन प्राइम पेयर को प्राइम होंगे? यस। और क्या सारे के सारे को प्राइम पेयर ट्विन प्राइम होंगे? नो। क्या, आ, क्या को प्राइम पेयर ट्विन प्राइम हो सकते हैं? यस। तीन पांच सात नौ, सा, सात नौ क्यों, ग्यारह तेरह है, बिल्कुल हो सकते, हो सकते हैं वाली बात है, जहाँ संभावना आ जाती है हो सकते हैं। ठीक है, चलो क्लियर है, ओके क्लियर हो गया। नेक्स्ट, अब आते हैं ट्रिपलेट नंबर तो बता, बता ही देंगे अपन, और अब आते हैं प्राइम परफेक्ट नंबर पर। परफेक्ट नंबर, परफेक्ट नंबर क्या होती है भाई? परफेक्ट नंबर होती है, ऐसा पूर्ण बोल सकते हैं, परफेक्ट नंबर बोलते हैं बस, ठीक है। हम्म, पूर्ण तो फिर होल नंबर हो जाती है। अब इसकी हिंदी में प्रॉब्लम आती है, बोलते परफेक्ट नंबर है। हम्म, चलिए, क्योंकि पूर्ण फिर क्लैश होता है, हालाँकि वैसे इसमें पूर्ण आएगा नहीं, इसको बोल सकते हैं क्योंकि नेचुरल नंबर का पार्ट है, राइट, यस।
हाँ ये ऐसा बोल सकते हैं, उचित, उचित नंबर बोल सकते हैं इसको ना, उचित इज द परफेक्ट वर्ड, उचित संख्या, परफेक्ट नंबर को आप उचित संख्या लिखिए, ज्यादा बेटर हिंदी रहेगी इसकी। हम्म, प्योर नंबर तो शुद्ध संख्याएं होती है ना, शुद्ध अशुद्ध वो भी आएगा, है ना, कोई बात नहीं, उचित लिखिए, ज्यादा बेटर लगेगा। आदर्श, यस, आदर्श को तो आइडियल भी बोल सकते हैं, लेकिन हाँ आदर्श भी लिख सकते हैं। भाषा कैसी भी आ सकती है और इवन पूर्ण भी आ सकती है, तो प्लीज हिंदी में थोड़ा सा ध्यान रखें, थोड़ा इंग्लिश चेक कर लेना इसमें, क्योंकि क्वेश्चन इस पे आता है, पेपर में आया हुआ है। कहते क्या है परफेक्ट नंबर को, क्या, कौन कौन सी संख्याएं परफेक्ट नंबर होती हैं? देखो बहुत कम संख्याएं हैं, मतलब यूनिट डिजिट की एक है परफेक्ट नंबर, दो डिजिट की एक है, तीन डिजिट की भी एक है, मतलब सभी में हाँ, और चार डिजिट की भी एक है, और ऐसे भी आगे आगे मतलब आती रहती हैं, लेकिन बहुत बहुत रेयर है। तो डायरेक्ट क्वेश्चन पूछेगा पेपर में आपसे। हाँ। अनिल कुमार रेगुलर रहो, सब जान जाओगे, ठीक है, चलो, है ना। कमेंट करने से तो बिल्कुल भी नहीं जानोगे, फोकस होके समझो। क्या होता है, जूझना पड़ता है, आप जूझते नहीं हो, आप प्रॉब्लम को जाया कर देते हो, बस बस बार बार यही लिखते हो, फिर अल्टीमेटली आप अगली क्लास में नहीं आते हो। और ये सबसे बड़ा आपका ड्रॉबैक होता है कि आप एक बेहतरीन क्लास को छोड़कर चले जाते हो अच्छे की तलाश में। मैंने कल भी आपको समझाया था कि अगर मार्केट में अगर आप कोई चीज लेने जा रहे हो और आप अच्छे चयन, मतलब आपको नहीं पता है कि वो चीज क्या अच्छी है, तो क्या होता है कि बेहतर की तलाश में बेहतरीन को छोड़ देते हैं, तो वो नहीं छोड़ना भाई, है ना। अभी इस पे ध्यान दीजिए प्लीज। तो सर यूनिट डिजिट की कौन सी संख्या परफेक्ट है और तीन डिजिट की कौन सी है और चार डिजिट की कौन सी है? यूनिट डिजिट की तो छह है, दो डिजिट की अट्ठाईस है, चार डिजिट की चार सौ छियानवे है और आठ सॉरी तीन डिजिट की चार सौ छियानवे है और चार डिजिट की एट वन टू एट है। सर ये कैसे हो रहा है, क्या हो रहा है ये, और कभी क्या हम इसका कोई फॉर्मूला निकाल पाएंगे? आपको दिमाग नहीं लगाना। आपसे पूछा जाएगा कि परफेक्ट नंबर है या नहीं है, तो आ जाओ छह। सबसे पहले आपको क्या करने होंगे, एक संख्या ले ली मैंने, इस छह को मैंने ले लिया, इस छह के आपको फैक्टर करने हैं। तो छह के फैक्टर क्या होंगे, एक होगा एक, एक दो होगा, एक तीन होगा और एक छह होगा।
बोलिए। अगर मैं एक संख्या ले रहा हूं छह, सब लोग सामने ध्यान दें, कुमाल कुमार सब कुछ, कुणाल कुमार, कुमाल कुमार, सब लोग सामने ध्यान दें। अगर कोई इश्यू है तो आपने जो नोट्स बनाए हैं उन्हें रिवाइज करें, वीडियो को दोबारा एक बार जहां से आपको दिक्कत है वहां देखें, लेकिन जो अभी चल रहा है उसमें डिस्टर्ब ना करें प्लीज। छह के आपने क्या कर दिए, फैक्टर लिख दिए, अच्छा लिख दिए। हमें परफेक्ट नंबर के लिए क्या चाहिए होता है, प्रॉपर फैक्टर चाहिए। अच्छा ये प्रॉपर फैक्टर क्या चीज है सर? प्रॉपर डिवाइजर किसी भी संख्या के उचित भाजक। उचित भाजक क्या होते हैं किसी को पता है क्या? कोई बता सकता है कमेंट में कि अगर मैं कोई आपसे बोल दूं कि यार इस संख्या का उचित भाजक मुझे बताओ, तो क्वेश्चन कैसा आता है वो भी बताऊंगा यार, टेंशन मत लिया करो तुम, पहले समझ तो लो तभी तो पता लगेगा कैसा आता है। तो भाई उचित भाजक होता है सर कि ये सारे फैक्टर तो हैं लेकिन प्रॉपर नहीं है छह, यानी कि उचित भाजक वो होते हैं एक्सेप्ट, एक्सेप्ट, एस्पेक्ट क्या होता है वो यार, यही होता होगा शायद, छोड़कर, है ना, खुद को छोड़कर, यानी कि जिसका फैक्टर आप निकाल रहे हो वह अगर खुद को छोड़ दे, खुद को छोड़ दे, सही लिखा था, खुद को छोड़कर, यानी कि वो छह को खुद ने छोड़ दिया, बोले ठीक है, तो खुद को छोड़कर जितने भी फैक्टर हैं प्रॉपर है, क्लियर। खुद को छोड़कर जितने भी फैक्टर हैं वो क्या हैं, प्रॉपर हैं। यानी कि छह के केवल प्रॉपर फैक्टर ले लिया आपने, तो, तो उन जो प्रॉपर फैक्टर हैं, उन जो प्रॉपर फैक्टर हैं का सम यदि संख्या के बराबर हो जाता है तो वो परफेक्ट नंबर होती है। तो one plus two plus three छह के बराबर ही आ रहा है, तो it means जो छह है वह आपका क्या है, एक परफेक्ट नंबर है। तो छह, और मतलब बता रहा हूं ना लिमिटेड है, छह है, अट्ठाईस है, चार सौ छियानवे है, एट वन टू एट है। सर पेपर में कैसा क्वेश्चन आता है, परफेक्ट नंबर है, ऑप्शन नंबर ए बयालीस, ऑप्शन नंबर बी बारह, ऑप्शन नंबर सी छह और ऑप्शन नंबर डी सात। तो सर कौन बच्चा गलत करके आता होगा, सबको तो पता ही है छह आंसर है भाई, केवल तुम ही थोड़ी पढ़ रहे हो, बाकी जो बच्चे को नहीं पता रहता है ना तो उनको पता ही नहीं रहता है। आप में से भी बीस तीस परसेंट ऐसे होंगे जिन्हें आज ही पता लगा होगा, है ना। तो परफेक्ट नंबर पता है तो आपका आंसर दो सेकंड में आ रहा है, ये रहा। क्लियर है भाई? इस तरह से क्वेश्चन आते हैं, सिंपल क्वेश्चन आता है, लेकिन पता होगा तो कर पाएंगे ना। बात समझ में आ रही है? चलिए सर बहुत अच्छा। ओहो, और सुनना मेरी बात, सुन जाओ भैया, सब लोग सुन लो, है ना। वो आज लास्ट ऑफर है वो बाईस परसेंट डिस्काउंट का। साहिल टेन कोड लगाकर मेरे फाउंडेशन बैच में जुड़ना हो या यूपीएससी, आईआईटी, क्लास टेन, क्लास ट्वेल्थ, कोई भी बच्चा कहीं पर भी हो, अगर बाईस परसेंट डिस्काउंट अनअकैडमी पर पाना चाहते हो तो आज जुड़ जाना किसी भी कैटेगरी में। मेरा कोर्स तो SSC में चलता है, लेकिन हो सकता है कोई यूपीएससी का बच्चा भी पढ़ रहा हो, तो आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेके जुड़ सकते हो साहिल टेन लगाकर अनअकैडमी पर। अब इसके बाद जो नंबर आता है वो कौन सा नंबर आता है उस पर भी ध्यान दे लो। वो नंबर क्या आता है? तीन मिनट बचे यार। डेफिशिएंट नंबर, टाइम का पता ही नहीं चलता, जब मजा आता है ना पढ़ने में, पढ़ाने में, तो टाइम का पता नहीं चलता। इसको बोलते हैं न्यून संख्या। इसके बारे में जानकारी हम कल पढ़ेंगे। कल हम क्या क्या करने वाले हैं वो मैं पहले ही बता देता हूं, जिससे कि आपको पूरा अलाइंड रहो आप। कल डेफिशिएंट नंबर पढ़ेंगे, अबंडेंट प्रचुर संख्या पढ़ेंगे, ट्रायंगुलर नंबर्स पढ़ेंगे, पूर्ववर्ती, अनुवर्ती, स्थानीय मान, जातीय मान और प्रॉपर्टीज, जो संख्या की प्रॉपर्टी होती है ना, क्रम विनिमय नियम, क्लोजर लॉ, संवरक नियम, कम्यूटेटिव लॉ, है ना, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ, ये सारे लॉज पढ़ेंगे, ठीक है। और ये सारा मतलब कल का है, बस इतना ही हो पाएगा कल। बहुत कुछ है भाई, मतलब मजा आ जाएगा, मतलब खुद को फील आना चाहिए। फिर मैं वो बताऊंगा वो अंक गिनना, किताबों के पन्नों को पलट कर सोचा कि यूं पलट जाए मेरी जिंदगी तो क्या बात है, तो वो सब चीजें मैं बताऊंगा, ठीक है। चलिए, तो मैंने कुछ होमवर्क होमवर्क आपको दिए, आप बना सकते हो, तो पीडीएफ आपको math by Sahil sir Telegram channel पर मिल जाएगी और कमेंट सेक्शन में भी। तीन बजे कैच the math होता है, आ, वो भी आपको लेना है रेगुलर, ठीक है, प्रैक्टिस के लिए। तो ये मैं आपको बाइनरी मैंने दिया है, जो बच्चे आज ही पहली बार आए हैं पिछली क्लास देखकर इसको सॉल्व कर लेना। पिछली क्लास में मैंने बाइनरी पढ़ाया, स्थानीय मान जातीय मान अभी नहीं होंगे तो मत करना, हालांकि मैं बताऊंगा। क्वेश्चन ऐसे दिए हैं कि तुम्हारा दिल खुश नहीं हो जाए तो क्या हो जाए बताओ, ऐसे ऐसे शानदार शानदार क्वेश्चंस दिए हैं मैंने, है ना।
देखो एक अपनी माँ के कहा कि उसकी गुल्लक में ग्यारह हजार ग्यारह सौ ग्यारह रुपए जमा हो गए तो धनराशि, ठीक है। और ये देखो X Y Z, X plus Y plus Z निकालो, इसको तोड़ना है, है ना, पता है ना, इकाई का अंक दहाई का अंक करके वैसा। इसमें देखो ए और बी निकालने वाला केस है, मजा आएगा आप। माइनस तीन से छोटी और माइनस आठ से बड़ी पूर्ण संख्या, मजा आएगा, ठीक है। ये तो अपनी पहले वाली फाइल है, अभाज्य संख्या के बारे में आप बता सकते हो आप सारी, है ना, ये भी कर सकते हो आप, है ना। तो बहुत सारे क्वेश्चन हो गए, करीबन सत्तर अस्सी क्वेश्चन है, कर लेना, आसान है, सारे एक साथ निपटाएंगे अपन। ये केवल अभी नंबर्स वाला पार्ट है ना, दहाई अंक इकाई अंक ये सब। चलिए ओके, और ये रोमन नंबर भी पढ़ लेना है ना। अभी साढ़े बारह बजे मिलेंगे, जहां पर हम टेस्ट करते, एक पेपर लगाते हैं प्रीवियस ईयर, पच्चीस में से पच्चीस लाना है तो रेगुलर आना है भैया। शिफ्ट थर्ड अठारह नंबर पेपर होगा, तीन बजे कैच the math होगा, math by Sahil sir Telegram channel पर लिंक मिल जाएगी, कमेंट सेक्शन में लिंक मिल जाएगी, एनरोल करके लाइव आना है। क्यों सर? रैंक आती है और लाइव आने में मजा आता है, बहुत कुछ सीख के जाना है आपको, ठीक है। पाइप और सिस्टम का सुबह टॉपिक वाइज टेस्ट हो रहा है, सुबह नौ बजे टॉपिक वाइज टेस्ट दीजिए, नौ बजे टॉपिक वाइज पीवाईक्यू, ग्यारह बजे टारगेट the math, साढ़े बारह बजे प्रीवियस ईयर पेपर, दो बजे फाउंडेशन, तीन बजे कैच the math. Foundation ले लेना भैया आज जितने भी विद्यार्थी हैं, क्योंकि आपको मिल रहा है बाईस परसेंट का ऑफर, केवल ये लास्ट है तीन जनवरी तक, तो ये लास्ट है भाई। साहिल टेन कोड लगाना है और जुड़ जाना है, और मत छोड़ना, अपनी अपॉर्चुनिटी को मत गंवाना, और जुड़कर सभी सब्जेक्ट आपको मिलेंगी, कहीं पर भी किसी भी कैटेगरी में जुड़िए आप। साहिल टेन लगाइए, अनअकैडमी पर बहुत सारे गोल्स हैं, मेरा कोर्स तो SSC में मिलता है आपको, और सुनो मेरा कोर्स SSC में ही है, कई बच्चे कहीं, हाँ SSC में आप ले सकते हैं, आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेकर चौबीस महीने का सब्सक्रिप्शन लेकर आपको जुड़ना है, ठीक है। साहिल टेन लगा लेना और जुड़ जाना, ठीक है। बस आ, लगाकर सभी अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन पर डिस्काउंट मिलेगा। ये अभी ऑफर चल रहा है बाईस परसेंट ऑफ, आज लास्ट है बाया साहिल टेन, ठीक है। तो लिंक कमेंट सेक्शन में मिल जाएगी, पीडीएफ भी मिल जाएगी आपको टेलीग्राम पर। लाइक करिए, शेयर करिए, और रिपोर्ट एंड बिन में इनऑपरेबल कंटेंट के लिए आप रिपोर्ट कर सकते हैं किसी भी और क्लेम कर सकते हैं, ठीक है। तो take care, all the best, thank you so much, thank you for watching. मिलते हैं साढ़े बारह पिन पॉइंट टाइम पर। लव you, अच्छा लगा होगा उम्मीद करता हूं। और ऐसे ही अच्छे session रेगुलर होते हैं, एक भी दिन नहीं मिस होता, वो आप करते हो तो होता है बस। और वो फ्राइडे को पता है, वेनसडे को ट्रिग्नोमेट्री पांच और आठ बजे। चलिए।